वाटसअप ने अपने हाली में पॉलिसी अपडेट के लिए नोटिविक्शन यूजर्स को सेंड करना शुरू कर दिया गया है और इससे बहुत से लोगोंने कम्टेट भी किया है इसके बारे में कि वाटसअप की पॉलिसी है जो नोटिविक्शन लोगों पास आ रहा है उसम कि वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं यह बताना चाहता हूँ कि आगर वीडियो में बताई का इसके आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरू करिएगा जिससे ऐसी ही नोलेजिबल वीडियो में आपके लिए लाता हूँ सो नाओ लेस्स स्टार्टेड जैसे हम सब जानते हैं कि वाटसअप ने अपने पॉलिसी है सेक्वरिटी पॉलिसी उसको अपडेट किया है और इसका जो नोटिफिकिशन है वो सभी के पास जा रहा है और उसमें जो आपको बताया है कि उसमें आपको एगरी करना है अगर पास बेकरी नहीं करते हैं तो आपका जो अकाउंट है वह एट फैबरेट तक दिलिट कर दिया जाएगा वाटसअप के थुरू अगर आप वाटसअप को यूज करना चाहते हैं तो आपको वह लोटिफिकेशन एकसब करना ही पड़ेगी वाटसअप की जो पॉलिसी है वह बहुत से लोग ने इसके अगेंस्ट रिपोर्ट किया है कि उनकी प्राइवेसी है वह उनको सेव नहीं लग रही है या उनको इस चीज से टेंशन है कि हमारे कुछ जो डाटा है वह इंपर शेयर ना कर दिया है जैसे कि अभी बीच में यूज आइंटी की बहुत से लोगो करता है तो उसका वाट्सप जो अकाउंट है वह डिलीट कर दिया जाएगा एट फैब तर तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए देखें पहली बात तो यह आपके लिए वाट्सप परस्नली हमारे सब के लिए बहुत ही यूसफुल एप है हम डेली अपने वाट्सप अकाउं टेलिग्राम और एक सिंग्नल एप इंडिया में वाट्सप के अगेंस्ट आल्टेनेटिव एप माना जा रहा है और इसमें बहुत अच्छी तरीके से ग्रूथ किया है दो दिनों में ही सिंग्नल ने वाट्सप को हराते हुए प्लेस्टोप पे नम्वा वन एप के पर अगर आप सिंग्नल एप को भी यूज कर सकते हैं मगर इसको यूज करने से पहले कोई कुछ बात नहीं है जो आप ध्यान में रखनी है वह यह है कि जो वाट्सप वहसे ही एक आप जो है सिंग्नल एप भी है दोनों ही मैसेंजिंग के लिए यूज किया जाते हैं हां ए जो डिफरेंस दोनों ही एप में वह यह है कि आपने देखा होगा कि वाट्सप पे हम अपना जो चैट दाटा होता है उसको बैक अप कर लेते हैं गूगल राइप में या उसमें हम उसको बैक बना सकते हैं मंगर यह ऑप्शन हमें सिंग्नल एप में नहीं मिलेगा उसमें आप बाती सारी चीज़ें जैसे कि हम वाट्सप पे जो भी आडियो वाट्सप पर वीडियो फाल दोकिमेंट जो भी हम उसमें शेयर करते हैं वही चीज़ आपको सिंग्नल एप पर मिल जाएगी आप उस पर भी यही सारी चीज़ें कर सकते हैं तो इस लिवजय से वाट्सेप की पॉलिसी को एक सब नहीं करना चाहते हैं या आपको उससे कोई भी प्रॉब्लम है ये कुछ है तो आप सिंगनल एप का यूज कर सकते हैं मेरी परसनल परस्पेक्टिफ के हिसाब से तो हमें थोड़ा सा वेट करना चाहिए कि वाट्सेप की जो पॉलिसी है उसके बाद एकरी करने के बाद वो क्या इसमें डिवलोप्मेंट करता है अगर बाकि में उसकी बहुत से लोग का अगर डाटा ये प्राइवसी उसमें चोल हैं फीचर्स हमें देखने को भी मिले हैं तो थोड़ा सायद हमें बेट करना चाहिए और आगा फिर भी आप लोग चाहते हैं कि आप लोग अपने प्राइवसी को बिल्कुल सेफ रखें तो आप दूसरे एप्स को भी यूस कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो सही लगे जहां बताएगे इंफोर्मेशन सही लगे तो वीडियो को लाइफ शेर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा जिससे मैं ऐसे ही कॉंटेंट वे वीडियो आपके लिए लेके आतारम और आपका सपोर्ट बहुत ही ज़रूरी है मेरे चैनल के लिए तो आज के लिए जजिया ही, THANK YOU